नमस्कार, मैं हूं अक्षय आनंद, आप live cities dot in देख रहे हैं। आज बिहार की राजनीति का एक अहम दिन साबित हो सकता है, क्योंकि ऐसी खबरें आ रही हैं कि दिल्ली से nda में सीटों को लेकर आज घोषणा की जा सकती है। nda के सारे बड़े नेता दिल्ली में मौजूद हैं और nda की बैठक होने वाली है जो अमित शाह के घर पर होगी, जिसमें नीतीश कुमार, प्रशांत किशोर और लोजपा से रामविलास पासवान, चिराग पासवान मौजूद रहेंगे। साथ ही जो बिहार के प्रभारी हैं भाजपा की ओर से अरुण जेटली और भूपेंद्र यादव, वो भी मौजूद रह सकते हैं। और ऐसे कयास लगाए जा रहे हैं कि एक जॉइंट प्रेस कॉन्फ्रेंस कर ये nda के जो तमाम बड़े नेता हैं वो सीटों का ऐलान कर सकते हैं कि कौन कितनी सीटों पर लड़ेगा और किसको कितनी सीटें मिलेंगी। हालांकि पहले अमित शाह और नीतीश कुमार ने जॉइंट प्रेस कॉन्फ्रेंस करके यह तो क्लियर कर दिया है कि दोनों पार्टियां बराबर बराबर सीटों पर लड़ेंगी, पर आज सीटों के संख्या की घोषणा हो सकती है, क्योंकि लोजपा से भी बातचीत करने के बाद फॉर्मूला तय हो चुका है। रामविलास पासवान, चिराग पासवान मुंबई में थे जो दिल्ली पहुंच चुके हैं और कुछ ही देर में अमित शाह के आवास पे यह बैठक शुरू हो जाएगी, जिसमें कि सीटों को लेकर क्लियर क्लियरिटी सामने रखी जाएगी और उसके बाद कुछ ही देर में घोषणा भी हो सकती है। आपको बता दें कि लोजपा के सीटों को भी फाइनल कर लिया गया था जब रामविलास पासवान अमित शाह से मिले थे और चिराग पासवान भी उनके साथ थे, तो लोजपा के सीटों को लेकर बात हुई जिस पर पेच फंसती नजर आ रही थी, वो भी क्लियर हो गया है। अब एक दो सीटों को छोड़कर जो मुख्य सीटें हैं उन पर सिचुएशन क्लियर नजर आ रहा है और जल्दी ही nda भी अपने सीटों की घोषणा कर सकता है। तो खबरें ऐसी आ रही हैं कि मुंगेर सीट पर लोजपा और जदयू आमने सामने नजर आ रही है, मगर आज की बैठक में यह भी तय हो जाएगा कि किस सीट पर कौन लड़ेगा और सीटों का आंकड़ा जो अभी लगाया जा रहा है वो सत्रह सत्रह छः है। हालांकि लोजपा को बिहार में पांच सीटें देने का आ, को कहा गया था और एक झारखंड या उत्तर प्रदेश में हो सकती है, क्योंकि रामविलास पासवान अपने जनाधार वहां भी मानते हैं और खुद रामविलास पासवान ने राज्यसभा जाने की इच्छा जताई है, जो कि आसाम में जो राज्यसभा का चुनाव होने वाला है आसाम की सीट पर, उससे रामविलास पासवान को राज्यसभा भेजा जा सकता है। बहरहाल अब सीटों के तालमेल को लेकर तमाम अपडेट्स जो है वो लाइव सिटी सबसे पहले आप तक पहुंचाएगा। साथ ही साथ बिहार के भी तमाम अपडेट्स हम सबसे पहले आप तक पहुंचा रहे हैं, तो आप हमारे Facebook पेज को लाइक करें, यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन भी दबाएं। शुक्रिया।